अगर आप मज़ेदार फैट्स की सौकी है तो सब्सक्राइब टो मैं चैनल कि इस चैनल में एसे ही मज़ेदार फैट्स की बरसा ने वाले है तो एक धाना के दार इंट्रो के पास शुरूपे दहीं है वीडियो Т欸ट तवनल में खास आपिर हुआएं ठके दास मत दोना के लिए से ही मज़ेदार ने झालhead है वी तर तर फैट त Negड़र पी द conception देंट्स की स्थक्राइब इस झाल झाल और नमबर दो पर आता है fin deep sea octopus ये octopus का second major category है जिसमें ज्यादातर octopus पाई जाते हैं ये octopus समंदर से बहुत miles नीचे deep sea में रहता है तो नमबर थ्री पर है atlantic pygmy octopus ये octopus बहुत ही ज्यादा छोटा है 6 inch से भी कम इनका weight है 1 ounce in fact ये octopus के सबसे छोटे species है ये octopus अपने body का color change करते रहते हैं खुद को बचाने के लिए but most of the time ये white color के ही होते हैं with some brown spots ये कैमान island में पाई जाते हैं ये octopus clean और warm water में especially coral reef के आसपास पाई जाते हैं pygmy octopus भी बाकी octopus की तरह intelligent और playful है ये octopus ज़्यादा तर crustaceans को खाते हैं और number four पे आता है blue ringed octopus ये octopus भी अपने body का color बदल सकता है खुद को protect करने के लिए बेट इसका blue rings हमेशा रहता है ज़्यादा तर ये octopus खुद के color को yellow, cream और brown color में change करता है ये octopus बहुत ही powerful है और flexible भी है क्योंकि इनके पास skeleton ही नहीं है ये octopus 8 inch का ही है इसके छोटे size के बावजु ये बहुत जहर चोड़ सकता है अपने killer को पारलाइस करने के लिए ये octopus बहुत ही ज्यादा aggressive होते हैं इसलिए अगर कोई उस पे हमला करे तो ये octopus ना भाग कर उल्टा हमला करता है अगर आपको कहीं पे भी ये octopus मिल गया ना तो वहाँ से भाग लीजिए क्योंकि भागने में ही आपकी भलाई है इसका जहर थोड़ा सा भी आपके सरीर पे लगा तो आपके body में बहुत physical damage हो जाएगा तो नमबर 5 पे है California two spot octopus ये octopus को by mac octopus भी बोला जाता है ज्यादा तर ये octopus grays color के होते हैं with yellow spots बट इनका color change होते रहता है खुद को बचाने के लिए इसलिए इन्हें और भी color में पाया गया है पानी का तापमान 65 से 72 degree Fahrenheit में ये octopus अच्छे से रह पाते हैं इसलिए ये octopus ज्यादा तर आफरिका, मेक्सिको और जापान में पाये जाते हैं ये octopus holes और rocks में छुपना पसंद करते हैं इन्हें octopus के सबसे friendliest species के नाम से जाना जाता है ये octopus बहुत fast swim करते हैं तो आप अगर उतनी स्पीर से swim कर पाए तब ही इसे देख सकते हैं ये octopus जब भागने की तयारी करता है तो एक ink spray करता है याद रखना, ink है, जहर नहीं और ये ink इसलिए स्प्रे करते हैं ताकि भागते वक्त कोई उन्हें देखना पाए और number six पे आता है Caribbean reef octopus ये octopus blue green color का होता है with brown sates reef octopus के आखों में dark circles पाए जाते हैं इस octopus का body 5 inch लंबा है जबकि इसकी arms 23 inches इनके weight लगबग 3 pounds है इस octopus का सर बहुत बड़ा है और arms बहुत मोटा है इसलिए ये octopus बहुत slow move करता है ये octopus flat surface पे चिपक के रहता है ज़्यादा तर ये एक छोटा सा parachute की तरह दिखता है ये octopus Atlantic Ocean, Bahamas और Caribbean Sea में पाए जाते हैं ये octopus crustaceans पे feed करते हैं और ये octopus ज़्यादा तर रात को खाने की तलास में निकलता है ये octopus रात में glow भी करता है तो नमबर 7 पे है common octopus common octopus 12-36 inches तक हो सकते हैं ये octopus 7-20 pounds तक हो सकता है common octopus के आखें उनके body के मुकाबले बड़े होते हैं ये octopus tropical और temperate पानी में रह सकता है मतलब ये दुनिया के हर एक समंदर में पाए जाते हैं ये octopus crustaceans, crayfish, crabs और mollusk खाते हैं और नमबर 8 पे आता है East Pacific Red Octopus इनका overall length 20 inch है और weight सिर्फ 5 ounce Arms के length के मुकाबले body का length 3 गुना छोटा है ये octopus का primary color है red पर इसके बावजूद ये octopus brownish red, white, yellow और brown color में पाए जाते हैं Red octopus ज़्यादा तर Alaska में पाए जाते हैं ये octopus पानी के 300 feet के नीचे नहीं जाते हैं पर कभी-कभी खाने की तलास में 300 feet के नीचे भी चले जाते हैं ये octopus ज़्यादा तर clam, crab, scallop और कुछ fish खाते हैं इनके eating habits बहुत odd हैं ये octopus खाना ढूनने के बाद उससे लेकर अपने घर पे जाते हैं इसे mimic octopus इसलिए बोला जाता है क्योंकि ये octopus अपनी आसपास की जानवरों की नकल करता है ये octopus ज़्यादा तर brown और white color के होते हैं ये octopus Southeast Asia में पाये जाते हैं ये octopus 1990s में discover किया गया था इन्हें मड़ी और गरम पानी में रहना पसंद है इन्हें बाकी जनवरों से घुलना मिलना पसंद नहीं है ये octopus eel, starfish, jellyfish, stingrays को mimic कर सकता है अपने body के color change करके और उनके moments को copy करके ये octopus crabs और fish से लेकर worms और crustaceans भी खाते हैं ये octopus ज़्यादा तर Malaysia के आसपास पाये जाते हैं अोपस A Master of Disguise In its natural state, the Mimic Octopus is a light beige color and like most octopi can change its skin pigment to blend in with its surroundings but the Mimic Octopus takes things to another level altogether found in Indonesia and in the Great Barrier Reef it's an octopus that is so intelligent that when it feels threatened it can fool possible predators into thinking that it is in fact और नमबर 10 पे आता है North Pacific Giant Octopus यह Octopus का सबसे largest species है यह Octopus 15 feet तक लंबा और 150 pound virgin का है North Pacific Giant Octopus light, dark, brown और red color के हो सकते हैं बट environment के हिसाब से यह Octopus अपने body के color को change करता रहता है यह Octopus जब समंदर के floor पे चिपक जाता है तब एक starfish की तरह दिखता है giant octopus के लंबे और मोटे arms और बड़ा head होता है इनके body का center spherical होता है quickly move करने के लिए क्योंकि ये बाकी octopus की तरह इतने fast नहीं है इसलिए खुद को बचाने के लिए ये octopus ink का इस्तेमाल करते हैं ये octopus ज्यादा तर पानी के 200 feet गहराई के अंदर पाये जाते हैं बट अगर खाने की जरूरत हो तो उससे भी नीचे जा सकते हैं तो अब लाश number 11 पे है 7 armed octopus इस octopus के सिर्फ 7 arms visible है actually इस octopus का 8 arm मौझूद है पर दिखाई नहीं देता 8 arm एक small sack की तरह octopus के आखों के नीचे मौझूद है ये octopus 13 feet तक लंबा है और इसका वज़न है लगभग 150 pounds न्यूजिलैंड के आसपास ये octopus को discover किया गया था ये octopus छोटे जगह में भी छुप सकता है इसकी flexibility की बज़े से और आज एक bonus fact पेश है आप लोगों के खातर octopus एक साल ही जिन्दा रह सकते है males mating के कुछ हबतों बाद मर जाते है और females eggs hatch होने के कुछ हबतों बाद मर जाते है क्योंकि दोनों खाना बन करके एक्स के hatch होने की इंतजार करने लगते है इसलिए भूक में मर जाते है octopus के तीन तरह के गैर होते है एक है slowly जब कोई खत्रा ना हो दो है body और arms को योज करके खाने की तलास करना और तीन है बहुत fast इतना कि वो अपने body से water निकालता है ताकि fast हो सके और कभी-कभी इंक भी छोड़ते हैं अगर साग या कोई और उन्हें मानने आ रहा हो तो octopus के total तीन hearts है fast heart body और arms में blood circulate करता है जबकि दूसरा और तीसरा heart blood pump करते हैं gills में इसके blood में hemosyanin नाम का एक component पाया गयाता है hemosyanin copper के साथ अच्छे से bind कर सकता है इसलिए octopus का blood blue color का होता है इंसानों में hemosyanin iron के साथ bind करता है इसलिए हमारा blood red color का होता है अगर facts पसंदाया तो like और share करना ना बोले comment down below कौन सा octopus आपको सबसे ज़्यादा भायानक लगा अगर आप ऐसे ही मज़ेदार facts के दिवाने हैं तो subscribe to my channel also smash that bell icon to never miss an update about upcoming awesome videos thanks for watching